और सदम को यह भी बताना चाहूंगा इस फेसाफ में हाथा पाई भी हुई और भारती से नाने बहादुरी से पीयले को हमारी टेर्टरी में अतिकर्मन करने से रोका और उन्हें उनकी पोस्ट पर वापस जाने के लिए मज़ूर कर दिया इस जर्ट में दोनों और के सैनिकों को कुछ चोटे आई हैं उक सवापती महुद है मैं इस सदम को यह बताना चाहता हूं कि हमारे किसी भी सैनिक की ना तो मृत्टी हुई है और ना ही कोई गंभे रूप से गायल हुआ इंडियन मिलेट्री कमांडर्स के टाइमली इंटर्वेंशन के कारण पियले सोलिजर्स अपनी लोकेशन्स पर वापस चले गए और इस घटना के पश्चार एरिया के लोकल कमांडर्स ने 11 दिसंबर 2022 को अपने शाइनीज काउंटर पार्ट के साथ अस्थापिट तब एक फ्लैग मिटिंग भी की और इस घटना पर चर्चा की चीनी प्रक्ष को इस तरह के एक्शन्स के लिए मना किया गया और सीमा परस्तान की बनाये रखने के लिए उन्हें कहा गया इस पुद्धे को चीनी प्रक्ष के साथ कूपनीतिक अस्तर पर भी उठाया गया है उपस्वापती महोदे मैं इस सवन को आस्वस्त करना शाहता हूं कि हमारी सेनाएं हमारी भावमिक अखंड़ता को सुरक्षित रखने के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध हैं और इसके खिराफ किसी भी प्रयास को रोकने के लिए सदाई उत्तपर हैं मुझे विश्वाप से कि यह सदन हमारी सेनाओं की वीरता और साहस को एक स्वर से तबरसन देगा और अध्यक्ष महोड़े मैं आस्वस्त हूं कि यह संसद बिना किसी संसे के भारत की सेना की शमता शाओर पराक्रम और प्रतिबद्धता का भी अभिनांदन करेगी माननी रक्षा मंतरी के अरुनाचल प्रदेश के तवांग सेक्टर में 9 दिसंबर 2022 को जो घटना घटी उसके बारे में विस्तिरित वक्त अबे सदन के समक्ष रखा है माननी सदसगन हमारी सेनाएं पूरी मुस्तैदी और ताकत के साथ हमारी सिमाओं पर तैनाथ है और उनके सेर और भीरता पर पूरे सदन को हम सब को विस्वास और भरोसा है देश की सिमाओं की सुरक्षा और संपर्भुता के लिए सरोच बलिदान देने में भी हमारे सैनिक सदय ततपर हैं और रहेंगे मानी सदस यह एक समवेदंसील विशे है जैसा मानी रक्षा मंत्री जी ने बताया सरकार उत्पन्न हुई स्थिति को पूरी गंभिरता के साथ ले रही है और सभी आवस्यक कदम उठा रही है मुझे विश्वास है कि समवेदंसील मुद्दे पर पूरा सदन एक है और एक बत से हम यह संदेशी सदन से देना चाहेंगे कि देश की सुरक्षा की चुनोतियों का सामना करने में सभी दोल और पूरा देश एक साथ है मानिये सदसिगांग मैं आपको बताना चाहूंगा इस सदन के अतीत के कुछ हुदारा सेसन नंबर 210 में 6.3.2007 को नकसल अटैक ऑन स्री सिसूल कुमार मैं तो MP लोकसभा इस विशेपर फिर सेसन नंबर 212.26.2007 को सिरियल बंब ब्लास्ट यूपी फिर सेसन नंबर 215.13.3.2009 को फॉलो अप मुंबई टेर्रिस्ट एक्ट फिर 215 सेसन में 18.2009 को सिच्वेशन इन स्री लंका इन समवेदंसिल विश्यों को देखते हुए क्वेरी पूछने के बहस करने की आगे प्रक्रिया नहीं बढ़ी इसलिए इस पर भी जो क्वेरी आये हैं मैं निवेदन करता हूँ को कोई कैरी इस पर नहीं हो धन्यवाद।